सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल mrdkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं tata teleservices Maharashtra limited, जिसे आप TTML के नाम से भी जानते हो। तो TTML के क्वार्टर थ्री के जो नंबर्स है वो आ चुके हैं। तो चलिए फटाफट देखते भी क्या इसके नंबर्स रहे हैं प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करके देखेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे जो टोटल इनकम दी गई है all value in rupees crore में दे रखी है। तो यहाँ पर आप देखोगे क्वार्टर एंडेड और यहाँ पर आपको नाइन मंथ एंडेड रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। टोटल इनकम की बात करें तो आपके बार जो टोटल इनकम रहा है यहाँ पर आप देखोगे दो सौ चौरासी करोड़ का, जी हाँ 284 करोड़ का, प्रीवियस क्वार्टर में 279 करोड़ का था। तो प्रीवियस क्वार्टर से इसके एक्सपेंस, इसका जो रिवेन्यू उसमें हमें जंप देखने को मिला है, अच्छी बात है। और नाइन मंथ एंडेड वहाँ पर भी हमें जो अभी इसके रिवेन्यू में जंप देखने को मिला है, ये अच्छी बात है। अगर बात करें इसके एक्सपेंसेस को लेकर तो आप देखोगे भी जो एक्सपेंस इसके रहे हैं आपके बार वो है 155 करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ अट्ठावन करोड़ के एक्सपेंस थे। जब आप देखोगे भाई ये तो इसके एक्सपेंस है, ये टोटल एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस हो गई, ठीक है, ऑपरेटिंग एंड अदर एक्सपेंसेस हो गई, जो टैक्स एक्सपेंस है, ठीक है, उन सबको मिलाकर जो सभी टैक्सेस वगैरह को सबको मिलाकर जो इसका टोटल इनकम बैठता है उससे बहुत ज़्यादा इसका एक्सपेंस बैठ रहा है। जी हाँ, बहुत ज़्यादा एक्सपेंस रही हैं। तो इसके चलते आप देखोगे कंपनी को फिर से जो ना हमें लॉस होते हुए नजर आए। कितना लॉस हुआ यहाँ पर आप देख सकते हो अभी लॉस आफ्टर टैक्स, तो टैक्स के बाद जो लॉस हुआ वो यहाँ पर आप देखोगे 279 करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 292 करोड़ का था। तो ये इसके रहे हैं भाई आपकी बार इसके रिजल्ट्स, जो कि प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करके देखें तो आप देखोगे लॉस ज़रूर हुआ है, लेकिन प्रीवियस क्वार्टर से कम लॉस हुआ है, ठीक है। तो क्वार्टर वन क्वार्टर जो लॉस में वो गिरावट आई है, काफ़ी अच्छी बात है। वहीं आप देखोगे भाई नाइन मंथ एंडेड की बात करें तो वहाँ से भी हमें जो अभी इसके लॉस में गिरावट देखने को मिली है, काफ़ी अच्छी बात है। बट एक लॉस मेकिंग कंपनी है, हर क्वार्टर में आपको जो है लॉस दिखाई दे रहा है, तो ऐसे में इस शेयर से कोई उम्मीद नहीं है अभी। तो अगर प्रॉफिट में कंपनी आती है तो वहाँ से स्टॉक में एक अच्छी उम्मीद जग जाती है। तो यहाँ पर आप देखोगे ईपीएस की बात करें तो लगभग एक रुपये तिरालीस पैसे का ईपीएस रहा है माइनस में, प्रीवियस क्वार्टर में एक रुपये पचास पैसे का माइनस में। तो ये इसके क्वार्टर थ्री के नंबर्स रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब आते नज़र आए हैं। फिर से कंपनी जो आपको लॉस में जाते हुए नज़र आई है। हाँ, लॉस में ज़रूर है, लेकिन एक कदम आप देखोगे अपना जो लॉस है वो भी कम किया है और इसके जो रिवेन्यू उसमें भी हमें जंप देखने को मिला, ये अच्छी बात है, ठीक है। तो इन फ्यूचर में स्टॉक आपको जो अभी देखो और डाउन आते नजर आएगा और वहाँ से एक अच्छी तेज़ी बन सकती है स्टॉक के अंदर। तो अभी स्टॉक के अंदर और फॉल आ सकता है, पचास रुपये के आसपास, तिरालीस रुपये के आसपास स्टॉक जो हमें आते हुए नजर आ सकता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.